नमस्कार विदार्थियों आज जो अपने कलास हो रही है वो भारत का समाने परिच्चे की नेक्स कलास हो रही है पिछे अपनी तीन कलास में हुई थी उसमें अपने बात का समाने परिच्चे के बारे में बात की थी लेकिन आज इसी कलास को आगे बढ़ाते हुए बात कर रह और दो आपको पुसकि जो चुली क्लास भापॉवेश Union के साथ कॉन कॉन से रज्ज लगते हैं तो उसके बारे में अपने बात करनी थी तो आज मैं सिर्फ भारत के तटीय राज्य की बारे बात कर रहा हूँ देखिए मैंने सिर्फ भारत का दक्षनी जो हिस्सा है उसे बनाया है दक्षनी हिस्से में अब देखिए इस साइड आपको पता है क्या है बंगाल की खाडी और इस साइड है अरब सागर नीचे जो है बिल्कुल दक्षन में यह है हिंद महा सागर हिंद महा सागर अब देखिए यह जो हिस्सा है यहां कया है अब देखो इस तटके है मैंने जहाँ पर एक जलिये motivation वह एक स्तलिये बागव तो यहां मैंने आपको बताया था यह था यहां पर आता है गुजरात गुजरात के बादे यहां आता है महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के बाद यहां आता है गोवा, तो कितने राज्य होगे, एक, दो, तीन, गोवा के बाद यहां आता है करनाटक, चार नमबर, और करनाटक के यहां आता है केरला, पांच नमबर, और इस साइडा दिखाओ, तमील नड़, छह नमबर, फिर आता है आनदर प्रदेश, साथ नमबर, फिर आता है ओडिशा, आठ नमबर, और फिर आता है लास्ट, वेस्ट बंगोर, नो नमबर, तो मैंने आपको बताया था, पिछली क्लास में में बताया था, कि बारत के तट के साथ, नो रज्य सिम्मा बनाते हैं, फिर मैंने बताया था, ये नो रज्य है, पहला गुजरात है, दूसरा माराष्टर है, तीसरा गोवा है, चोथा करनाटक है, पांचमा केरल है, छटा तमीन लडु है, साथमा आंदर प्रदेश है, आठमा ओडिशा है, और नोमा पश्यमंगाल है, अब तक कि मैंने आपको बताया था, कि गुजरात की जो तटिय सीमा है, वो सबसे लंबी है, सबसे लंबी, सबसे लंबी तटिय सीमा है, गुजरात की, दो नमबर पर अगर बात करें है, तो किस की आती है, अंदर प्रदेश की, शेकिन उस्तान, थेके शेकिन बार किस का था, पहला किस का था, गु अब आगे जो हम बात कर रहे हैं इनी के राज्यों के अधार पर और इस तट के कुछ नाम दिये गए हैं कि कौन कौन सा तट है राज्यत आपको बता दिये कौन से राज्य लगते हैं लेकिन तट कौन से हैं कुछ शेतर विशिष के उपर नाम रखे गए हैं तो अपने तट क बात करते हैं सबसे पहले जो तठ है यहां गुजरात के पास यहां यह जो तठ है इसे कहते हैं काकरा पार या काठिया वार का तठ इसके बाद में यहां आता है नीचे महा राष्ट्रा तठ फिर आता है नीचे यहां कॉंकन तठ फिर आता है कन्नड तठ कॉंकन तठ कन्नड तठ कई बार इसको एक साथ ही लिख देते हैं कॉंकन तठ या महाराष्ट्रा का तठ फिर कन्नड तठ हो गया काठिया वाड का तठ हो गया और यह जो है तठ इसे कहते हैं माला बार तठ इदर है कॉरो मंडल तठ और यहां जो यहां से लेके यहां तक और यहां से यहां तक यह उत्री सरकार तठ तो देखिए तठ की अपने बात की है काठिया वाड का तठ काकरापार का तठ इसे सोराष्ट्र का तठ भी कहा जाता है और यह तठ जो है सरवादिक लंबा है इसके बाद में जो हमने बात की है वो तठ है कॉंकन का तठ या इसको महाराष्ट्रा का तठ कह सकते है सरवादिक पेट्रोलियम उत्पादन वड़ा तठ है सरवादिक पेट्रोलियम बॉम्बे हाई यहीं है तो सरवादिक पेट्रोलियम उत्पादन वड़ा है करनाट का तठ या करनाड तठ कह सकते है माला बार का तट कोरो मुंडल तट और उत्री सरकार तट देखिए एक बात बता दें आपको कि भारत में भारत में सबसे पहले मानसुन भारत में सबसे पहले मानसुन मानसुन अगर पूंचता है देखिए दो बतें ध्यार रखिए अगर सबसे पहले मानसुन पूंचता है अगर आपको ये अंडोमान निकोवार वाड़ा भाग नहीं दिया उप्सन में ये नहीं दिया और आप से पुछे की भारत के किस रज्य में सबसे पहले मानसुन पूंचता है रज्य का नाम दे तो देखिए अगर रज्य पूछ ले रज्य तो क्या लिखोगे केरल केरल और तट पूछ ले तो वो क्या लिखोगे माला बार माला बार अगर ये दो है उप्शन में और इसके साथ अगर आपको दे रखा है कि अंडमान निकोबा द्वीप सुम्हें तो आपको सबसे पहले करना ये अगर आपको सबसे पहले पुछे कि बारत में मान सुन सबसे पहले किस राज्य में आता है और केरल दे रखा है मनें अंडमान निकोबार ओफ्शन में नहीं दे रखा तो आपको केरल करना है और केरल नया दे कि वो तट दे दे करो मंडल तट माला बार तट कंणड तट काकरा पार तट तो आपको माला बार तट करना है लेकिन यहां ध्यां रखना अगर आपको अंडम ड़ाबार तट पर आता है दो जुन को तो दिए थोड़ा ध्याँ रख न आगे हम बात करते हैं है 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 कि देखिए समंद्री स्मा की बात करते हैं समंद्र की सिमा के अंदर हमारी कितनी दूर तक बारत की सीमा है, उसके बारे में अपने बात करते हैं, तो तेखिए पहले तो अपने बात करते हैं, ये जो कटा-फटा भागा इसको मिला देते हैं, जो अंदर वाला भागा इसको, और विलकुल सिदा करके, ठीक है, अब देखो, पहली सबसे पहली बात है, समुन्दरी जो सिम्भ होगी समुंद्री जो सिम्मा होती है वो होगी नौटीकल मील में अ छीज़ मील में द्रातल का जो सदारन मील होता है उससे नोटिकल मील बड़ा होता है ठीक है नोटिकल मील में अब हमारे सा हमारे जो बारत की जो समुंदरी शिमा लगती है वो तीन परकार की है ठीक है तीन परकार की कौन कौन सी है नाम देखो सबसे पहले आती है प्रादेशिक सीमा, एक नमबर पर, प्रादेशिक सीमा, दूसरी आती है, विशिष्ट आर्थिक छेतर, विशिष्ट आर्थिक छेतर, स्पेशल एकॉनमिक्स जोन होते हैं, और यहां पर सिर्फ वेपार को ध्यान में रखा जाता है, तीसरा आता है, अनियन, आर्थिक छेतर, तो कहने करते ही हो गया, कि अपनी जो सीमाई लगती है, समुंदरी सीमाई, वहने कितनी दूरी तक सीमाई लगती है, तो तीन परकार की सीमा लगती है तीन परकार की जो सीमा लगती है सबसे पहली जो सीमा होती है वो प्राधेशिक सीमा होती है तट के बिल्कुल पास में होती है दो नमबर पे जो सीमा होती है वो होती है विशिष्ट आर्थिक छेतर तीसरी जो सीमा होती है वो अन्यन आर्थिक छेतर होती है देखी आगे आपको बता दे सारी जो सीमा होती है वो तट से ही होगी पहली जो सीमा होगी वो यहां होगी तट से इतनी दूर यह जो दूरी है तट से बारा नोटिकल मील होती है नोटिकल मील बारा नोटिकल मील इस सिमा को कहते हैं प्रादेशिक सिमा और इस सिमा के अंदर अगर एक दूसरे देश का जल्यान अंदर आएगा तो उसको क्या देना पड़ेगा टेक्स देना पड़ता है भारी जो टेक्स होता है जो भी सरकार जिस देश की जो सिमा होती है वो लागू करता है तो उसको टेक्स देना पड़ता है दूसरी सिमा जो होती है वो यहां होती है यह इस तट से यहां तक 24 नोटिकल मील होती है इसे कहते हैं विशिष्ट मने विशिष्ट आर्थिक छेतर यहां पर विशिष्ट परकार के एकॉनिमिक्स जोन स्थापित किये जाते हैं और उन पर भी टेक्स लेती है सरकार तीसरी जो होती है वो इतनी दूर होती है यहां से अपने कह सकते हैं मैंने देश की सिमाओं से बहु ज़्यादा दूर होती है और इसकी जो दूरी होती है इस तट से यहां तक 200 नोटिकल मील होती है यह होती है अन्यन आर्थिक छेतर आर्थिक छेतर तो हमने बात की समुंद्री शिमाओं की अन्यन आर्थिक छेतर और एक ध्यान रखना अन्यन जो आर्थिक छेतर है यहां पर उच विज्ञानिक सोद संस्तान स्तापित किये जाते हैं उच विज्ञानिक सोद संस्तान इस में स्तापित किये जाते हैं उसके बाद जो अन्तिम भाग होता है उच सागरिय सिमा होती है इस से बाद जो होती है उच सागरिय सिमा इसके उपर किसी भी देश का कोई अधिकार नहीं होता किसी भी देश का कोई अधिकार नहीं होता ठीक है अगर मान लो इस छेतर में कोई चीज है उसका खनन करना है तो यह वैस्विक सहमती सी होगी सहमती यह हम कह सकते हैं यूएनो की दोवारा मने विस्व संगठन है उससे हम यह मान्यता प्राप्त संगठनों से मान्यता लेनी पड़ती है पर उन्ही का जो डिशिजन होता है वो सर्वमन्य होता है तो यह हमारी शीमाई होगी आगे हम बात करते हैं आज का जो असेस जो रह गया वो है भारत का नामकरण क्या रह गया भारत का नामकरण तो नामकरण की बात करते हैं अब हमने सारी पढ़ लिए रजे पढ़ लिए श्यमाय पढ़ लिए पुड़ोसी देश पढ़ लिए आज हम जो टोपिक है भारत के समाने प्रिच्चे में जो सबसे पहले करना होता है लेकिन हमने वो पिछे रह गया था इसलिए आज दुबारा कर रहे हैं बारत का नाम करना नाम करना कि बारत का नाम बारत क्यों पड़ा कैसे पड़ा कारण क्या है इसके बारे में अपने बात करते हैं देखिए सबसे पहले अगर बारतिय सविधान की बात करें बारत के सविधान मि हमारे देश के कितने नाम है तो दो ही नाम है इंडिया देट इस बारत इंडिया और भारत ये दो नाम है या तो इसको इंडिया या भारत सविधान में इसके दो नाम लिखे गए है सविधान में दो नामों को मान्यता प्राप्त है इंडिया या अपने भारत कह सकते हैं इसके अलावा कोई तीसरा नाम नहीं है अब अपने बात करते हैं इसका नाम देखिए सबसे पहले आगमन हुआ था बारत के अंदर आरेयों का आरेयों का आगमन हुआ था बारत में और जब भारत में आरेय आये तो इसे कहा जाता था आरेय वरत आरेय वरत इस भूबा को जहां पर आरेय आये और इस भूबा को क्या कहा गया आरे वरत आरेों में एक राजा था आरेों का एक राजा था एक राजा था जिसका नाम था भरत और इस भरत राजा के नाम पर उस छेतर का नाम पड़ गया भारत पहली बात तो ये है देखिए बारत में प्राचीन काल में आरे आये थे और आरे जहां पर आके बसे उस छेतर को आरे वरत कहा गया आरे वर्त खा गया आरेों का एक राजा था जिसका नाम था भरत और भरत के नाम करण के कारण या भरत के समराज्य जो था उसे कहा गया भारत वर्स बाद में क्या हुआ वर्स अट गया और भारत ही सेश बच गया दूसरा नाम देखिए इरानी जो जाती है इरानी जो लोग थे वो भारत आए और जब ये भारत आए तो सिंदु नदी के सिंदु नदी के आजपास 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 बस गए अब ये जो आए अब ये क्या थे इनकी जो लेंगवेज थे ये सै को है में कनवड हुते थे अब देखे ये जो सै था ये किस में बदल गया है में बदल गया उचारण उनका है होता था तो अब यह सिंदू जो था वो किसमे बदल गया? हिंदू और इस हिंदू की जो हिंदू मने इसको हिंदू को हिंदू कहने लग गये और उसी परकार आज पास के छेतर को पर दिया हिंदुस्तान ठीक है? क्या बन गया? इसी किसह इसे अंगलिस में इंडस कहते थे और इंडस से क्या बन गया इंडिया कि इंड़ से क्या बन गया इंडिया इंडिया तो बारत का जो नाम है वो नाम पड़ा है दो कारण से एक इंडिया एक बारत हिंदुस्तान जो है वो अपने कह सकते हैं एक आम बहसा का सब्द है जिसको कोई सविधान में मानेता, नहीं मिली है, आगे अपने बात करते हैं, एक जहां रखना, राजस्तान में जो मानसुन का प्रवेश दवार है, वो है, मासवणा, ये मैंने आपको बता दिया था, समेरे का बता दे थी आपको, बारत का जो राजय तिरपूरा है, बंगला से तीन और गिरा हुआ है, ये भी मैंने आपको बता दिया था, आगे अपने चेतरिये शिमाएं कर ले थी, विज्यानिक अनुशंदान के अंदर, ठीक है, सभी राष्ट्रों का समान इदिकार ये हमने कर लिया था, बारत का मोश्रम, ओस्त समूंदरी तल जो है, बारत कहा याद रखना, बारत का जो ओस्त समूंदरी तल है, हम कह सकते हैं, समूंदर तल की ओस्त उंचाई, वो चनेई से ले गई है, और चनेई को समूंदर तल में जीरो माना गया है, अब छोट-छोटे कोश्चन नॉर्मल से हैं, उनके बारे में अपने थोड़ी बात कर लेते है और आज की जो अपने बारत का समाने प्रीचे वो खतम होता है, बारत का सबसे बड़ा, बारत का सबसे बड़ा जो छेत्रफल की दरिश्टी राज्य है, कम और जादा की बात कर लें, जनसंक्या और छेत्रफल में, उसके बाद, देखिए, बारत का, बारत का, छेत्रफल मे सबसे बड़ा राज्य तो आप सभी को पता है क्या है राजस्थान सबसे छोटा तो आप बताई सकते हैं कौन सा है गोवा सबसे छोटा कौन सा है गोवा उसके बाद जन संक्या सरवाधिक जन संक्या जो है वो उत्तर परदेश में है और सबसे कम जो जन संक्या है वो शिक्यम में है सबसे कम जन संक्या जो गनतव है वो बिहार में है और सबसे कम जो है अरुनाचल परदेश में है सरवाधिक लिंगानुपाद केरल में है और सबसे कम लिंगानपात हर्याना में है सबसे कम साक्सरता जो है सरवादिक जो साक्सरता वो केरल में है और सबसे कम जो है वो बिहार में है देखिए भारत में सबसे ज़्यादा जिलों की बात की जाए तो युपी में है लगबग पिचेतर जिले यूपी में कितने जिले पिछेतर जिले लेकिन सबसे बड़े जिले की बात की जाए तो ले है जमुएड कसमीर का जो जैसल मेर से भी बड़ा है ठीक है और लेकिन आप से ये पुछा जा सकते कि भारत में सबसे कम वर्षा कहां होती है बारत में सबसे सुखा जिला कौन सा है या सबसे कम वर्षा कौन सी होती है तो ध्यान रखना आप राजस्तान का जैसल मेर मत करना जो सबसे कम वर्षा बड़ा जो जिला है वो है आपका ले है ठीक हैं कच का अरण है गुजरात का वो दो नमबर पे सबसे बड़ा जिल्ग है कच और तीन नमबर पे जो जिल्ग आते हैं वो है जैसलमेर उसके बादे मैंने आपको बताया था कि साकसरता सबसे ज़्यदा केरल में है सबसे कम बिहार में है राज्य में सरवादी गाम यूपी में है उसके बाद मैंने मैं बताया था सबसे ज़्यदा स्तलिय सीमा बंगलादेश की लगती है सबसे कम सबसे ज़्यदा जलिय सीमा राज्य के साथ गुजरात की लगती है operation जो मेगदूत है operation जो मेगदूत समंदित है वो सियाचिन गलेशियर से है 13 अप्रेल 1984 को युद हुआ था operation मेगदूत से समंदित है 13 अप्रेल 1984 को भार्थ और पाक के बीच में युद हुआ था पाक की शेना को वहां से वापस भेजा था एक बात थोड़ा ध्यार रख लेना भारत का पर्थम जो मानचितर बनाया था भारत का पर्थम जो मानचितर त्यार किया था यहां पर में लिख देता हूँ भारत का पर्थम जिसने मानचितर त्यार किया पर्थम मानचितर त्यार किया त्यार किया किसने किया था एन विले ने याद रखना ये मोस्ट कोशन ने एन विले ने किया था उसके बाद में अपने बात करते हैं हिंद महासागर का अंटलांटिक महासागर से अलग जो करता है वो कैप टाउन के पास है 19 डिगरी 22 मिन पूरवी देशांतर और प्रसांत महासागर जो है हिंद महासागर को अलग करता है 177 डिगरी पूरवी देशांतर डियो गार्षिया हिंद महासागर का एक दवीप है डियो गार्षिया याद रखना डियो गार्षिया जो है हिंद महासागर के अंदर एक छोटा सा दवीप है डियो गार्षिया दवीप के ऊपर अमरिका ने अपना नो सेना अड़ा स्तापित किया है पुरे विश्व में निगरानी के लिए उसने एक नो सेना अड़ा उस पे कबजा किया है अबरिका ने अपना नो सेना अड़ा बारता अब्वारत किया है अभी हमने बारत का बहुतिक सवरूप भारत का समाने प्रिच्च्चत में यह बात की है कल हम इसके बारे में भोतिक विवागों की बात करेंगे तब तक के लिए धन्यवाद